ये वो माराली नहीं थी वो भरष्टाचार का फ्लॉप शो था ये गटबंदन है या ठगबंदन है ये आपस में एक दूसरे को ठग रहे हैं ना इनमें विचारधारा का समन्वे है ना मुद्दो का समन्वे है और ये जो सोकॉल्ड जनसभा करते हैं उसमें भी वजह की भी स बुन रहे हैं क्या आज कोट ने एडी की सारी की सारे तथे देखने के बाद दलीले सुनने के बाद को ये लगा that this is a fit case to send the honorable chief minister to custody यानि उनको ये लगा कि ये बेल का केस नहीं है और माननीय मुख्यमंतरी अर्विंद केज डिवाल जी की custody extend करने की आवशक्ता है ये कोट का फैसला है बार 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 आमादमी पार्टी लीडर्स की बेल रिजेक्ट हो रही है क्योंकि जो भी जाच एजन्सियां तथे रख रही है उसमें इस देश की कचेहरियों का ये मानना है कि प्राइमाफेसी evidence establish हो गया है आमादमी पार्टी लीडर्स के खिलाफ करॉप्शन के प्राइमादमी पार्टी लीडर्स का कॉंग्रेस का कुछ और कहना था ये वह माहराली नहीं थी वह भरष्टाचार का फ्लॉप शो था आप सबने वह वीडियो देखा है जहां पर माननीय राहुल गांधी जी के उद्बोधन चल रहा है लेकिन कुर्सियां बिल्कुल खाल है उसका उसकी वजह क्या है एक तरफ आमादमी पार्टी तो कह रही थी कि ये राली इसलिए हो रही है कि अर्विंद केजरिवाल जी की अरेस्ट के विरोध में दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी ने कह दिया कि नहीं बिल्कुल नहीं ये राली जो है ये किसी व्यक्ति विशेश के लिए नहीं है ये तो पूरे इंडिया लाइंस की राली है तो ना इनमें विचारधारा का समन्वे है ना मुद्दो का समन्वे है और ये जो सोकॉल्ड जनसभा करते हैं उसमें भी वजह की भी समन्वे नहीं है इसका मतलब माननिय राहूल गांदी जी क्या इलेक्शन आने से पहले ही अपनी हार के बहाने ढूंड रहे हैं क्या इसलिए ऐसी बाते कर रहे है रही बात सोकॉल्ड ऑपरेशन लोटस की आपको याद होगा पिछली बार भी जब इंडे लाइन्स के गड़बंदन के सदस्य आमादमी पार्टी ने ऐसे दोशारोपन करे थे ऐसे आरोप उठाये थे तब जाकर भाजपा ने पुलिस में कंप्लेंट करी थी कि अगर ऐसा कुछ है तो उस बात की जाच होनी देते हैं जूट बोल देते हैं और उसके बाद उसमें कोई भी ना तथ्य होते हैं ना सत्य होता है IT डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है और हाई कोट से इनकी याचका पहले ही खारज हो चुकी है मैं तो पूछना चाहती हूँ कॉंग्रेस पार्टी से कि क्या इनों ने ये टाक्स इवेजन करा है या नहीं इनकी जवाब देही बनती है जनता के समक्ष